तो hello everyone, this is a new video and I know exactly मेरा जो वीडियो इस चैनल में आ रहा है वो एग्जैक्टली बहुत ही लेट में आ रहा है। कोई बात नहीं, uh, हम जो भी चीज़ें सीखेंगे उसमें हमारे हंड्रेड परसेंट देंगे और समझेंगे कि एग्जैक्टली किस तरीके से क्या न्यू न्यू चीज़ें आए हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं और बाकायदा वो बहुत ही नेक्स्ट लेवल की चीज़ें हैं जो कि मैं आगे आपको डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस में देने वाला हूँ। आज का पूरा का पूरा जो हमारा कॉन्सेप्ट रहेगा वो बेसिकली रहेगा कि किस तरीके से हम एक Photoshop में डिज़ाइन बनाते हैं, मॉडर्न डिज़ाइन कैसे बनाते हैं। तो मैं आपको दो वेबसाइट के बारे में बताऊंगा, जिन दो वेबसाइट को लेके हम आज के डिज़ाइन को बनाने वाले हैं। पूरा बेसिक से लेके आपको लास्ट तक मैं बताऊंगा और इसमें बहुत मज़ा भी आएगा। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, ठीक है। तो पहले हम क्या करते हैं कि हमारा जो Photoshop है उसको हम ओपन करते हैं, एग्जैक्टली विंडोज़ प्लस are, और मैं यहाँ पर Photoshop लिख के यहाँ पर ओपन कर रहा हूँ। और मैं जो Photoshop का वर्जन यूज़ कर रहा हूँ वो बेसिकली Photoshop सीसी है, Photoshop सीसी करके। और इसमें बहुत सारे फीचर्स ऐसे हैं जो कि ये Help करते हैं, इसीलिए मैं Photoshop सीसी को यूज़ करता हूँ। आप जो भी Photoshop यूज़ करें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि मैं इसमें कुछ भी एडवांस टूल के बारे में बताने वाला नहीं हूँ। मैं आपको एक बहुत डिसेंट सा डिज़ाइन आपको दिखाने वाला हूँ कैसे होता है। तो हम फाइल में चलते हैं, न्यू में चलते हैं और मान लीजिए हम एक ब्रोचर बना रहे हैं तो मैं ए फाइव को इसको सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर साइड में मैं यहाँ पर प्रमोशन करके एक लिख दूंगा, इसका नेम जो प्रोमो लिख देता हूँ, ठीक है। प्रोमो क्रिएट में क्लिक कर, आप चाहे तो बैकग्राउंड को वाइट रख सकते हैं या फिर कुछ कलर या फिर कुछ भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैं क्रिएट में क्लिक, ठीक है। फिर हम यहाँ पर चलते हैं, जूम क्लिक करता हूँ और इसको फिट फिट स्क्रीन करके है मैं इसमें स्क्रीन करता हूँ अभी के लिए। और बस हमारे ब्राउज़र को हम ओपन करेंगे। इन जनरली मैं गूगल क्रोम, फायरफॉक्स इन ब्राउज़र के यूज़ करता हूँ, बट जब भी मुझे डिज़ाइन करना होता है मैं ब्रेव ब्राउज़र को यूज़ करता हूँ। क्यों? क्योंकि ब्रेव ब्राउज़र में पहले तो है ये कि आर्ट नहीं दिखाता है कुछ भी, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। जो बहुत Help हो जाता है क्योंकि आर्ट इसमें नहीं दिखाता है तो इजी होता है सर्च करके जिन चीज़ों को यूज़ करना। तो हम दो वेबसाइट के बारे में सोचें, आ, मतलब कि यूज़ करेंगे दो वेबसाइट को इस वीडियो के दौरान। एक होगा फ्री पिक, यहाँ पर अगर आप फ्री पिक करके लिखते हैं और फ्री पिक डॉट कॉम करके, तो ये जो पहला वाला वेबसाइट जिसमें से हम चीज़ों को लाएंगे वो आ जाएगा। और ये बहुत ही एक बेहतरीन वेबसाइट है जहाँ से आप बहुत सारी चीज़ों को ला सकते हैं। और हम इस वाले वीडियो में जो डिज़ाइन बनाने वाले हैं वो भी यहाँ से ही हम लेने वाले हैं, ठीक है। फिर एक न्यू टैब चलता हूँ और मैं यहाँ यहाँ यूज़ करूँगा पी एन जी विंग करके एक वेबसाइट है, P N G wing dot com, ठीक है। अब ट्राई करिए इन दोनों वेबसाइट को ब्रेव ब्राउज़र की तरह कुछ ब्राउज़र में ओपन करने के लिए जहाँ पर आर थोड़ा सा कम दिखाए, क्योंकि आर्ड अगर ज़्यादा दिखाएं तो आपको ऑब्वियसली थोड़ा सा दिक्कत ज़्यादा होगा, ठीक है। तो पहले हम एक यहाँ से बैकग्राउंड लेंगे और उसके बाद हम एक फ्रंट एंड का डिज़ाइन बनाएंगे। बहुत बेसिक सा थिंग होगा। मान लीजिए मैं यहाँ पर बैकग्राउंड सर्च करने वाला हूँ, तो सर्च करने का जो टेक्निक है वो भी आ, थोड़ा सा क्रिएटिव होना चाहिए। जैसे कि अभी के लिए मैं जो सर्च करने वाला हूँ वो बेसिकली थ्री डी का रिलेटेड सर्च करूँगा, तो मैं एक थ्री डी बैकग्राउंड करके सर्च करूँ, क्योंकि थ्री डी बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे बैकग्राउंड आज के टाइम में मिल रहे हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं और नेक्स्ट लेवल में आ, आपका जो डिज़ाइन है उसको ले सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक थ्री डी बैकग्राउंड, मान लीजिए ये वाला एक थ्री डी बैकग्राउंड मिल रहा है, तो हमारे कॉन्सेप्ट के हिसाब से मान लीजिए मैं एक कॉन्सेप्ट बनाने वाला हूँ जिसमें एक आ, कोई भी एक प्रोडक्ट को हम मान लीजिए हम पब्लिश करने वाले हैं, कुछ प्रोडक्ट मान लीजिए कुछ ऑर्गेनिक प्रोडक्ट के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते होंगे कि हमारा जो इमेज है आ चुका है। ये जो इमेज होता है वो बेसिकली पूरा का पूरा एक कंप्लीट पैकेज होता है, जिसमें इसका मतलब ये है कि इसमें आपको हाई क्वालिटी में इमेज मिलते हैं फ्री पिक में, और आप प्रीमियम में ले सकते हैं अगर इसको आप यूज़ करना चाहते हैं। आप एक बड़े कंपनी हैं और बड़े पोस्टर या फिर कुछ बड़े तरीके से अगर काम कर रहे हैं तो इसको प्रीमियम लेना ज़रूरी है, क्योंकि आपका जो प्रमोशन है उसमें कुछ कॉपीराइट के इशूज़ ना आए। लेकिन अगर आप मिडिल लेवल के एक डिज़ाइनर हैं, एक कंपनी है जिसमें टर्नओवर थोड़ा सा इतना ज़्यादा नहीं है माइक्रोसॉफ्ट की तरह या फिर गूगल की तरह, तो आप इसको बेहतरीन यूज़ कर सकते हैं फ्री में भी। तो यहाँ पर फ्री डाउनलोड करके है यहाँ पर, ठीक है। और मैं इसको एक जिप में डाउनलोड हो रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, हम इसको यहाँ पर डाउनलोड कर देते हैं जिप, ठीक है। तो मैं इसमें ये वाला जो इमेज है इसको डाउनलोड किया, मतलब नहीं है कि आप इसी को ही लें, आप चाहे तो किसी दूसरे को भी यहाँ से ले सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ से जो यहाँ पर दिखा रहा है ना आसेट टाइप करके, लाइसेंस करके, लाइसेंस में अगर आप फ्री में क्लिक कर देते हैं तो आपको फ्री में भी बहुत सारे यहाँ पर चीज़ों को देखने मिल जाएगा जिनको आप यहाँ से चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं और उनको यूज़ कर सकते हैं। आ, बस आ, सिंपल सा बात यही है कि हमें हमारे कॉन्सेप्ट के हिसाब से इमेज को चूज़ करना है। तो वो एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, उसके लिए नज़रिया चाहिए। तो कोई दिक्कत वाली ऐसा बात नहीं है कि आप, आपको नहीं आएगा। आप एक दस बीस डिज़ाइन बनाने के बाद आपको भी वो नज़रिया जो होता है वो आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पर मान ले, मान लीजिए मैं एक ऑर्गेनिक लिख के सर्च कर रहा हूँ, ऑर्गेनिक फूड या फिर ऑर्गेनिक कुछ भी ऑर्गेनिक सर्च कर रहा हूँ, तो कुछ भी यहाँ पर ऑर्गेनिक को रिलेटेड करके कुछ भी यहाँ पर आ रहा है, तो तरीके तरीके के चीज़ आ रहे हैं। आप आ, खुद भी खुद सर्च करिए जो भी आपको प्रोडक्ट या फिर जो भी चीज़ आपको वहाँ पर डालना है, डिज़ाइन में डालना है, उसको आप यहाँ से यूज़ करिए। तो मान लीजिए मैं अभी ऑर्गेनिक को यहाँ पर चूज़ किया हूँ और यहाँ से मैं कुछ चीज़ों को लूँगा। मान लीजिए मैं कुछ प्रोडक्ट को ले लेता हूँ, ये तो कुछ प्रोडक्ट है यहाँ पर इधर है, लेकिन आप चाहे तो कुछ इमेजेस मॉडल्स को भी ले सकते हैं। मॉडल्स भी यहाँ पर हाई क्वालिटी में ही मिलते हैं। तो देखा जाए तो आपको यहाँ पर एक फुल पैकेज करके सब कुछ एक फ्री ऑफ कॉस्ट में मॉडल से लेके सब कुछ एक हाई क्वालिटी में मिल रहा है, जो जो कि आपको डिज़ाइन को एक नेक्स्ट लेवल में ले जा सकता है। ठीक है, तो ये बस मैं कुछ यहाँ से एक ऑर्गेनिक को लेके कुछ मान लीजिए यहाँ, ठीक है, ठीक है, तो मान लीजिए मैं अभी ये वाला जो पर्टिकुलर क्या कहते हैं वो बैग है, वो बैग को मैं यहाँ पर चूज़ कर रहा हूँ। और अभी के लिए मैं मान लीजिए फिफ्टी परसेंट ऑफ का एक डिज़ाइन बनाने वाला हूँ, इसीलिए मैं इसको यहाँ पर डाउनलोड कर दूँगा। तो आप चाहे तो इसे मॉडल्स को या फिर कुछ चीज़ों को रिलेटिव रिलेटेड चीज़ों को भी आप यहाँ से ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे थाउजेंड थाउजेंड तो कम होगा, लेकिन फाइव थाउजेंड से ज़्यादा इमेजेस हैं और जो कि आपको hundred and ten percent sure help करेंगे आपके डिज़ाइन में। तो मैं अभी ये वाला लेने वाला हूँ, देख सकते होंगे यहाँ पर two point eight six M B का है। तो डाउनलोड this P N G में मैं चूज़ करता हूँ। यहाँ पर click alphabets in order and download P N G करके है, तो एक वेरिफिकेशन का स्टेप है basically, percentage E O and B. ठीक है, हम यहाँ इसको चूज़ करते हैं। सॉरी गलत दिखा रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं। यहाँ पर एट द रेट करके है एक, करके है एक, एट करके है एक है, और ठीक है हो गया। और ये हमारा अभी इमेज जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। कुछ देर वेट करते हैं, तो हमारा है वो डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, बस अभी हमें डिज़ाइन बनाना है, बहुत इजी है, बस सिंपल से स्टेप में आपको बनाना वाली बात नहीं है। पहले तो मैं हमारे और डाउनलोड को डाउनलोड के ऊपर क्लिक करता हूँ। मेरा पहला जिप था जिसको मैं राइट क्लिक करके अनजिप कर दूंगा, एक्सट्रैक्ट टू करके अनजिप कर दूंगा। यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, देख सकते होंगे यहाँ पर एक आ चुका है फोल्डर। डबल क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर एक पीएसडी है, एक जेपीजी है। इन जनरल अगर आप डीप डाउन में इसको चेंजेस करना चाहते हैं, जैसे कि उसका बादल हो गया और जो चीज़ें हैं उसको अगर चेंजेस तो आप उसको पीएसडी में ले सकते हैं। लेकिन अभी के लिए मैं डायरेक्टली इसको, इसका जो इमेज है उसको ही मैं यूज़ करने वाला हूँ, किसकी, क्योंकि मुझे इस इमेज में कुछ चेंजेस करना नहीं है। अगर आपको चाहिए कुछ चेंजेस करना तो आप चाहे तो इसका पीएसडी को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं क्या करूँगा कि ये जो इमेज है इसको मैं इसे ड्रैग करके हमारे Photoshop में इसे डाल दूँगा। तो ये हमारा इमेज यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। और फुल कर देता हूँ, यहाँ पर मैं ओके कर रहा हूँ, ठीक है। चाहे तो इसको अच्छे से एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए थोड़ा सा गैप आए अच्छा लगे तो यहाँ पर आपको एडजस्ट करना है आपको आपके हिसाब से। कुछ नहीं, मैंने बस उसको ड्रैग किया, ड्रॉप किया, that's it, ठीक है। और दूसरा जो हमारा इमेज है उसको भी हम यहाँ से डाल देते हैं। मान लीजिए ये जो है हमारा पीएनजी करके तो डाउनलोड किया था पीएनजी, तो भी हम यहाँ से ड्रैग करते हैं और इसमें हम डाल देते हैं, ठीक है। ये हमारा आ गया दूसरा वाला चीज़। अभी हमें डालना है एग्जैक्टली कि ये हमारा फिफ्टी परसेंट ऑफ है करके, और कुछ चीज़ों को यहाँ से ठीक करना है। देखो अभी तक तो अगर हम देखें इसमें ही हमारा डिज़ाइन थोड़ा थोड़ा बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है अभी से, लेकिन इसमें कुछ कुछ चीज़ों को हम चेंजेस करेंगे जो कि हमारे हिसाब से हो। जैसे पहले हो गया ये कि ये जो नीचे का सेक्शन है ये थोड़ा सा मुझे दिक्कत लग रहा है क्योंकि ये बैकग्राउंड का थ्री डी है, ऊपर का भी थ्री डी है, लेकिन थोड़ा सा इसमें तालमेल नहीं मिल रहा है, ठीक है ना। आप चाहे तो जो अदर वाला बैग था जिसमें वो रखा हुआ था उसको ला सकते हैं, ठीक है, डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अभी के लिए तो मैं आपको बेसिक सा डिज़ाइन दिखा रहा हूँ। तो बातें ये है कि मैं यहाँ पर इसको एक राउंड शेप करके इलिप्स ले लूँगा और उसका जो फिल कलर है उसको मैं, और यहाँ पर जो आपको जब भी डिज़ाइन बनाना होगा ना तो आप कलर को चूज़ करिए हमेशा उस पर्टिकुलर बैकग्राउंड से जहाँ को आप यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि इससे होता है ना एक अच्छा कॉन्ट्रास्ट मिल जाता है आपको डिज़ाइन को, ठीक है। तो मैं कर रहा हूँ, ठीक है, इसको कर रहा हूँ, यहाँ पर एक शिफ्ट को यूज़ करके मैं यहाँ पर एक सर्कल बना रहा हूँ, ठीक है। ठीक है, बाद इस सर्कल बड़ा कर देता हूँ, आप चाहे तो शिफ्ट को यूज़ करके बड़ा कर सकते हैं और इसको नीचे तरीके से हम नीचे, ठीक है।
जैसे मॉडर्न डिज़ाइन में होता है उस तरीके से। और अभी ये वाला जो इमेज है वो नीचे आ गया है, तो इसको हम यहाँ से राइट साइड से इसको थोड़ा सा ऊपर ले लेंगे, ये थोड़ा सा कुछ इस तरीके से दिखा रहा है। तो अभी तक हमारा डिज़ाइन कम्प्लीटली थोड़ा थोड़ा सा अच्छे से आ चुका है। अभी हमें एक फिफ्टी परसेंट ऑफ का एक यहाँ पर डालना है और कुछ क्यू आर कोड डाल देंगे, कुछ लिखावट जैसे कि फ़ोन नंबर हो गया या फिर वेबसाइट डाल देंगे, हम एक वेबसाइट डाल देंगे, एक क्यू आर कोड डाल देंगे, तो हमारा जो डिज़ाइन है वो प्रोफेशनल आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक फिफ्टी परसेंट का डालना है। अभी देखो मैं फिफ्टी परसेंट के लिए भी क्या करूँगा कि मैं वही पी एन जी विंग में जाऊँगा और यहाँ पर लिखूँगा फिफ्टी परसेंट। बहुत सारे ऐसे ऑफ का डिज़ाइन यहाँ पर मिल जाएगा, तरह तरह का डिज़ाइन पहले से है, बहुत सारे डिज़ाइंस पहले से है जो कि यहाँ पर अवेलेबल हैं, आप उनको यूज़ करें। कुछ भी बिगिनिंग से करना नहीं है आपको, यूज़ करें। आज के टाइम में आपको जितना यूज़ कर सकते हैं यूज़ करें। अगर कभी आपको लगे कि आपको कुछ चीज़ें जो हैं वो आ, पूरा का पूरा नया चाहिए तभी आप उसको बनाइए, वरना मेरे हिसाब से चीज़ों को जितने जल्दी और सिंपल वे में बनाते हैं उतने ही अच्छे मेरे लिए, मतलब कि मेरे हिसाब से है। तो अभी के लिए मैं यहाँ पर ये फिफ्टी परसेंट ऐप का जो टैग है उसको ले रहा हूँ, क्योंकि हमारे बास्केट के साथ ये थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ठीक है ना। यहाँ डाउनलोड में क्लिक करते हैं और एक बार अगर वेरिफिकेशन आपने दे दिया तो दोबारा ये बहुत लेट में वो होता है, तो हम डाउनलोड में ही चलते हैं और ये जो फिफ्टी परसेंट ऑफ का टैग यहाँ पर है उसको क्लिक करके ड्रैग करके ले जाते हैं। वही सिंपल सा चीज़ है, ड्रैग करके लेना है और इसको इस तरीके से मैं मान लीजिए यहाँ पर दे सक, मतलब कि यहाँ पर डाल सकता हूँ इस तरीके से फिफ्टी परसेंट ऑफ डाल। आप चाहे तो इसको देखें, कुछ जगह में अच्छे से फिट होना चाहिए, अच्छा लगना चाहिए, है ना। कुछ इस तरीके से आ रहा है, हाँ लग रहा है थोड़ा सा दिक्कत है, लेकिन कोई बात नहीं। हमारा फिफ्टी परसेंट ऑफ का एक टैग दिखाना था जो कि हो चुका है। आप चाहे तो ब्लेंडिंग ऑप्शन में इसका बहुत सारे चीज़ों को आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कलर हो गया, यहाँ पर एक कलर ओवरले करके है जहाँ पर आप चाहे तो कलर को चेंजेस कर सकते हैं, मल्टीप्लाई करके है चाहे तो उसको, या फिर ग्रेडियंट ओवरले करके है यहाँ पर तरह तरह की चीज़ें हैं, यहाँ पर आप इसको ट्राई कर सकते हैं। आउटर ग्लो करके है एक, ठीक है, स्ट्रोक वगैरह है यहाँ पर। तो इस तरीके से जो चीज़ें हैं उनको आप खुद ब खुद ट्राई करिए, जितने अच्छा हो सके उतना इजी है, ठीक है। तो पहले हमने एक बैकग्राउंड लिया, उसके ऊपर हम पीएनजी को डालें, बस और ख़त्म। और एक हम क्यूआर कोड डाल देते हैं, कुछ भी एक क्यूआर कोड मान लीजिए अभी के लिए मैं क्यूआर कोड डाल देता हूँ।
चाहे तो आप क्यू आर कोड खुद भी, खुद मतलब कि खुद भी बना सकते हैं। तो आपको सर्च करना होगा क्यू आर कोड जनरेटर करके, ठीक है। अभी एक बेसिक सा क्यू आर जो रहता है ना उसको कोई भी बना सकता है, लेकिन अगर आप प्रीमियम क्यू आर कोड जिसमें कुछ टर्म्स कंडीशन या फिर कुछ अदर चीज़ें हैं उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत रहते हैं, जैसे कि एग्ज़ाम एग्ज़ाम में जो आपको क्यू आर कोड मिलता है टेंथ में मिलता है, या फिर अदर कुछ चीज़ें में जो कि जो क्यू आर कोड मिलते हैं उसमें थोड़ा सा कुछ दिक्कत वगैरह होते हैं। लेकिन आप चाहे तो क्यू आर कोड को इस तरीके से बना सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, मान लीजिए मार्केटिंग करके लिख दे रहा हूँ, कोई बड़ा हमको नहीं बनाना तो मैं यहाँ पर मार्केटिंग वर्ड लिख रहा हूँ, तो आप स्कैन करके देख सकते हैं, ठीक है। अभी इसको डाउनलोड जेपीजी करके हम यहाँ पर डाउनलोड करते हैं। Your generated, please do not refresh और दिखा रही है, कुछ करिए मत। पीएनजी जो है वो डाउनलोड कोई नहीं, हम इसको ऐसे क्लिक ड्रैग करेंगे और डाल देंगे हम, ख़त्म, ठीक है। मिडिल में आप इसको डिज़ाइन में थोड़ा सा अलग तरीके से और जो भी कुछ डिज़ाइन आप बनाना चाहते हैं उसको बना सकते हैं, कोई नहीं। और एक वेबसाइट का लिंक हम नीचे डाल सकते हैं। अभी के लिए मैं कुछ भी एक रैंडम वेबसाइट का मान लीजिए यही वाला वेबसाइट जो है तो इसको ही मैं नीचे डाल देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर नीचे मैं डाल दूँगा, तो यहाँ पर टेक्स्ट है, टी में क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम नीचे चूज़ करके कलर, मैंने बोला बोला था पहले से ही कि आप जब भी कुछ डिज़ाइन बनाएं हमेशा ट्राई करिए कि आपका जो बैकग्राउंड है या फिर कुछ हैं चीज़ें हैं उनसे ही बाकायदा आप चीज़ों को मतलब कलर को एक्सेप्ट करने की ट्राई करिए। और इसको पेस्ट कर रहा हूँ, कंट्रोल ले करके कर रहा हूँ इसको कैपिटल इसको और ओके, ठीक है ना। ये हमारा जो वेबसाइट का लिंक है वो आ चुका है, उसको बड़ा छोटा करना है, सेट करके इसको बड़ा छोटा सेंटर में थोड़ा सा लाना है तो इसको सेंटर में डाल देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा पूरा का पूरा डिज़ाइन हो गया। इसको एडवांस लेवल में डाल लेने के लिए आप कुछ कुछ चीज़ों को जैसे ले सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए सबसे पहला शैडो अगर आपको डालना है तो शैडो में एक रहता है, उसका एक अलग ही फॉर्मेट है, जो अभी मैं आपको एक सिंपल सा बता रहा हूँ। यहाँ पर एक ब्रश करके है, यहाँ पर ब्रश टूल करके है, वो एक न्यू लेयर लेना है। यहाँ पर पहले तो न्यू लेयर लेना है, ब्रश में यहाँ पर इस, इसको क्लिक करना है। यहाँ तो ये वाइट दिखा रहा है। अभी के लिए मान लीजिए कि मैं अभी इसको वाइट से ब्लैक कर रहा हूँ।
तो अभी तो मैं थोड़ा सा बड़ा करूँगा, फिर के ब्लेंडिंग ऑप्शन जो है ना इसमें, उसमें से ही हम चाहे तो कलर को चेंज, कलर ओवरले करके है, इसमें डार्क चूज़, और हमारा जो पूरा डिज़ाइन है वो इस तरीके से कुछ ओपेसिटी को थोड़ा सा हम ज़्यादा कर सकते हैं। करने के बाद सिंपल है, आपको इसको बैकग्राउंड में डालना है। तो यही चीज़ें हैं, ज़्यादा ऐसे बड़ी बात नहीं है। आप तरीके से थोड़ा एक बार आप इसको ऐसे एडजस्ट कर लें, बाद इसको आपको नीचे डालना है, बस ख़त्म। नीचे लेने के लिए आपको बहुत सिंपल है, बस ड्रैग करना है, कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको ड्रैग करके इस पर्टिकुलर चीज़ के नीचे, ऑब्जेक्ट के नीचे आपको लेना है। ओपेसिटी को आपके हिसाब से आप एडजस्ट करिए, जैसे डिसेंट सा करिए। और मुझे लग रहा है इस, हाँ यही कुछ आसपास अभी आ चुका है, ठीक है। हाँ, इसके बहुत सारे मेथोडोलॉजी हैं शैडो बनाने के, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट वेज हैं, आप चाहे तो उसको सर्च कर सकते हैं यूट्यूब से। लेकिन एक सबसे बेसिक डिज़ाइन और डिसेंट अगर एक डिज़ाइन बनाना हो, मैं रिकमेंड करूँगा आपको कि आप इस तरीके से यूज़ करें, एक अच्छा सा बैकग्राउंड चूज़ करें, कुछ पीएनजी को डाउनलोड करें, उनके बीच में जो लेयरिंग होता है उसको थोड़ा सा अच्छे से एडजस्ट करें और आपका डिज़ाइन हूबहू आप जैसे चाहते होंगे वो उस तरीके से हो जाएगा। और एक और बात, जब भी आप कोई डिज़ाइन बना रहे हैं हमेशा माइंड में इस तरीके से रखें कि आपको उस डिज़ाइन में कुछ कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट रखना है, जैसे एक मोटिव, एक गोल दे के उस डिज़ाइन को बनाना है, ठीक है ना, कि उसका एक स्पेसिफिक क्या बोलते हैं फोकस हो। जैसे अभी यहाँ पर जो मैंने डाला हुआ है, मान लीजिए अभी यहाँ पर मेरा ब्रांडिंग तो होता, ये हमारे ऑर्गेनिक फूड डॉट कॉम करके कुछ होता है और मैं यहाँ पर स्कैन करके देता, फिफ्टी परसेंट ऑफ करके देता, ठीक है। और यहाँ पर एक लड़की लड़की है जो कि थैला लेके चीज़ों को ले रहा ले रही है, तो ये हमारे प्रमोशन के लिए हो जाता है, ठीक है ना। अभी आप चाहे तो यहाँ पर कुछ आइकॉन वगैरह को डाल सकते हैं, इंस्टाग्राम डाल सकते हैं। उसके लिए भी मैं एक एक्स्ट्रा एडिशनल आपको वेबसाइट बता दे रहा हूँ, जो कि आप, तो वेबसाइट का नाम है आइकॉन करके, फ्लैट आइकॉन डॉट कॉम करके है, फ्लैट कॉम एक वेबसाइट है, वो फ्री पिक का ही एक वर्जन है, ठीक।
एंटर करता हूँ जो है यहाँ पर आप चाहे तो सोशल मीडिया लिख सकते हैं या, और आपको लिटरली यहाँ पर हर तरीके के सोशल मीडिया का पूरा का पूरा एक सेट, डिज़ाइन, स्ट्रक्चर सब कुछ मिल जाएगा। आपको सिर्फ यहाँ से इसको डाउनलोड करना है, यूज़ करना है, बस उतना ही। वही वही एक चीज़ है जो कि आपको करना, डाउनलोड करना है, उसको यूज़ करना है। अभी मैं मान लीजिए आपको एक दिखा रहा हूँ, दूसरा एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल कुछ इस तरीके से होगा कि हम हम यहाँ पर इंस्टाग्राम को रखेंगे क्योंकि इंस्टाग्राम वायरल चल रहा है, मतलब कि हर चीज़ में इंस्टाग्राम आ रहा है। अगर देखा जाए तो मुझे थोड़ा सा इंस्टाग्राम कम ही इंटरेस्ट लगता है। क्यों? क्योंकि बात यही है कि इंस्टाग्राम में यार जितना अच्छा चीज़ें हैं तो कहीं ज़्यादा बुरे चीज़ों को प्रमोट किया जा रहा है, वो भी खुद का खुद उसका एल्गोरिदम में जो है वही उसके मतलब कि बुरे चीज़ों को वो नोटिस ज़्यादा कर रहा है। तो मुझे इंस्टाग्राम थोड़ा सा इतना अच्छा नहीं लगता, ठीक है। कोई नहीं, हम यहाँ पर इंस्टाग्राम करके और आप देख सकते होंगे यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट काइंड के इंस्टाग्राम के लोगो जो हैं वो आ चुके हैं, ठीक है। आप आपके हिसाब से, इतने नहीं है कि आपको कुछ भी एक डाल देना, आपके हिसाब से आपको डिज़ाइन में जो सूट करे आप उसी को लेके यहाँ पर जाइए, उसको डालिए, ठीक है। मैं चाहूँ तो यहाँ पर शेयर फेयर करके उसको ले सकता हूँ। अभी के लिए मान लीजिए मैं एक बहुत डिसेंट सा लेना चाहता हूँ, तो डिसेंट के लिए मैं अभी इंस्टाग्राम का जो ऑफिशियल काइंड ऑफ थिंग है उसको लेता हूँ। और यहाँ पर एक फ्री है तो आप यहाँ पर कॉपी कर सकते हैं, वो एक बेहतरीन चीज़ है। यहाँ से आइकन को आपको सिंपली यहाँ से करना क्या है कि आपको डाउनलोड भी करना नहीं है, आपको यहाँ पर सिर्फ कॉपी करना है। एक मैसेज आ गया कॉपी टू क्लिपबोर्ड करके, और आपका जो भी डिज़ाइन है ना वहाँ पर जाके कंट्रोल वी करके इसको पेस्ट कर देना है। तो वो भी एक बेहतरीन चीज़ लगा मुझे जो कि बहुत ही अच्छा है। इसका जो छोटे छोटे कॉर्नर्स वो रहेंगे तो आप चाहे तो इस सेट करके डिलीट कर दीजिए, करके डिलीट कर दीजिए, क्योंकि ये as it is very black, पूरा का पूरा जो ब्लैक है तो इसीलिए उसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं यहाँ पर छोटा तरीके से इसको छोटा करता रहा हूँ और इसको हम यहाँ पर कर दे रहे हैं। ये जो सो ट्रांसफॉर्मेशन का जो चीज़ें हैं यहाँ पर मैं ऑफ़ कर दे रहा हूँ तो ये ट्रांसफॉर्मेशन दिखाएगा नहीं। और आप चाहे तो इसको कहीं पर भी डाल सकते हैं। अभी के लिए मान लीजिए मैं इसको यहाँ पर डालूँ, या फिर आप चाहे तो कहीं पर भी डाल सकते हैं। अच्छे जगह में ढूंढिए डालिए। मान लीजिए मैं इसको यहाँ पर एक डाल रहा हूँ, क्या करते हैं।
तो यहाँ पर ऊपर डालेंगे आईडी का नाम लिख देंगे हम भी ज़्यादा सा, ठीक है ना, लिख देंगे क्रिएट करके, नहीं यहाँ पर लिखेंगे फॉर एग्जांपल ग्रीन मान लीजिए है, तो, तो हम क्या थोड़ा सा बड़ा छोटा कर क्या हमारा आईडी है मान लीजिए वो है, अच्छे से रख लिया। हम इसको थोड़ा सा अरेंज वारेंज कर लेंगे और तो ठीक है। बहुत ही बहुत ही ईजी साइकोलॉजी में आपको बताया इस वाले वीडियो में इस तरीके से आप एक डिसेंट सा डिज़ाइन बना सकते हैं। कोई बात नहीं, आप इसको चाहे तो दोबारा देख सकते हैं या फिर जब मैं बना रहा हूँ उसको लेके आप बना सकते हैं। और मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ डिज़ाइन बहुत ही ईजी टाइम में बना सकते हैं। तो एक फुल पेज Photoshop का एक वीडियो हो गया, तो ये वाला वीडियो रहेगा आपके पास। इस वाले के बाद अगर दूसरा कुछ Photoshop के रिलेटेड वीडियो डालना पड़े मुझे तो आपके कमेंट के हिसाब से मैं डालूँगा, वरना इतना काफ़ी है आपके लिए। अगर आप एक बेसिक सा डिज़ाइनर हैं या आप अभी लाइक एक नेक्स्ट लेवल नहीं गए हैं तो आपके लिए ये बहुत है। और लोगो मेकिंग कैसे करते हैं, कैसे कुछ प्रोफेशनल फ्लायर बनाते हैं या फिर दूसरे कुछ कुछ चीज़ें हैं लेटर पैड पर कैसे बनाते हैं, इस तरीके से अगर चीज़ों को जानना है तो फिर आप कमेंट बात कर सकते हैं। मैं उसके लिए भी एक बेसिक साइकोलॉजी आपके लिए बना दूंगा एक वीडियो। ये रह गया हमारा आज। धन्यवाद आपको कि आपने शुरू से लेके अभी तक कम्प्लीटली देखा, क्योंकि ये बहुत बड़ा वीडियो है तो आपने बहुत पेशेंस के साथ इसको देखा एंड thank you. अगर आपको अच्छा लगा हो पूरा का पूरा वीडियो तो आप चाहे तो इसको लाइक कर सकते हैं और दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं अगर किसी को आप सिखाना चाहते हैं चाहते हैं कि एक बेसिक डिज़ाइन कैसे क्या आता है, यही। और ख़ुद बनाइए, कुछ अच्छा बनाइए और बनाने के बाद आप चाहे तो उसको कमेंट में डाल सकते हैं। और हमारा एक ट्विटर का भी एक आ, आ, क्या बोलते हैं आईडी है, आप चाहे तो उसमें भी आ, हमें टैग कर सकते हैं। इंस्टाग्राम में भी आईडी है, लेकिन इंस्टाग्राम में ज़्यादा हम एक्टिव नहीं हैं, तो आप ट्विटर में टैग कर सकते हैं, यूट्यूब में टैग कर सकते हैं, लिंक्डइन में टैग कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट श्योर हम आपके मतलब कि इस वीडियो के रिस्पॉन्स में अगर वो आया तो हम अप्रिशिएट करेंगे ज़रूरी। Thank you, that is all about. And अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए। ज़्यादातर वीडियो में मैं नहीं बोलता हूँ, लेकिन करिए अगर अच्छा लग रहा है तो। और अभी से हम ट्राई करेंगे थोड़ा सा अच्छा अच्छा वीडियोस को लाने के लिए। कुछ दो पार्ट्स में वीडियोस आएंगे, एक टेक रिलेटेड आएंगे, टेक रिगार्डिंग, दूसरे कुछ चीज़ें आएंगे जो कि है होंगे प्योरली लर्निंग के रिगार्डिंग, जैसे किस तरीके से कानवास में डिज़ाइन होता है, किस तरीके से Photoshop में डिज़ाइन होता है, किस तरीके से कुछ टूल्स को यूज़ किया जाता है। ये इस, इस दौरान ये वाले कुछ होंगे वीडियोस। तो अभी प्लान कुछ है इस तरीके से, और डिटेल के बारे में भी मैं वीडियोस में लाऊंगा आगे। पढ़ाई का जो सीरीज़ हम चल रहा था उसके बारे में भी लाया, हम बहुत जल्दी लाने वाले हैं। तो बस उसके लिए थम्स अप करिए and that is all about this video. इसका जो थंबनेल होगा, जो भी होगा, सब कुछ मैं बोरिंग सा बनाऊंगा। देखते हैं कि कौन-कौन इसको देखने के लिए मतलब देखते हैं और इसको जेन्युइनली यूज़ करते हैं। तो सब कुछ ट्राई करूँगा बहुत के लिए, क्योंकि लुभाना नहीं है, कुछ बनाना है, ठीक है। Thank you.